वेल्कम टू एक्जाम टेजली तो बहुत सारे इसकों का यह कोशन आ रहा है कि तो पुपिशन नहीं आया है तो एक्जाम का जो डेट है वह कपतक हो सकता है उसका सेडूल कप तक हो सकता है तुम पुरी सारे exams को डेखते हैं तो यह 2024 का एक्जाम हुआ तो ये मार्ँ ही हो गया था, यह था नोतिब्सकेशन था कि आपका सेप्टेंबर में ही आ गया था वहां पर यह हुआ था लास्ट यर की आपका जो सेप्टेंबर में नोटिफिकेशन आया था लेकिन वहीं अगर हम बात करते हैं 2023 का एक्जाम यह पर्फेक्ट माना जा रहा तो यह माना जा रहा है कि इस बार भी एक्जाम आपकर नहीं होगा और क्योंकि जून में एक्जाम करें जाता है। तो यह माना जा रहा है इस बार कि आपका जो ऑफिशल नॉटिफिकेशन है या फिर आप बोल सकते कि अप्लिकेशन अप्लिकेशन फॉर्म कब तक आ जाएगा क्योंकि हरी कि स्टुएन के यह कोशिन होता है यह माना जा रहे है कि अप्लिकेशन फॉर्म ने तो इस लिए करीब करिब जो है आप मान के चलिए ऐपके पास ताइंप्लिकेशन फॉर्म के लिए अप्लिकेशन फॉर्म के ember 4 and half months brach जाता है before the application form अब next application form जब आ जाता है आप के च Table ऑर जाता है उसके बाद कि तरीके से इस तरिके से उस्ट हो जाताहरा है आप्को आप एपर इस तरह कि कर दे चहिता कि बहुत के बाद थाध ऑर ऑठ स्पर्राहर की दरके के आप कि अपर इस तरह में है भी एराउंड एक वीक का हो जाता है ठीक है तो यह आपका जो पूरा मेर का टाइम क्रेर है यह आप मान के चली कि जहां पर फॉर्म एडिटिटीग यह वो सारा चीजह है पेमेंट है क्योंकि आप एडिट करते हैं तो वहां पर भी एडिशनल की पे करना पड़ता है इसके बाद जो आ जाता है फिर आपका एक्जाम डेट के अगर हम लोग बात करते हैं जिसको मान के दिए जून अब यह जून में कब क्योंकि देखिए अगर आप देखते हैं वेबसाइट प होता है तो बहुत सारे सब्सक्राइट के टेपर होते हैं तो आप पर जो एक्जाम का रफ्ली जो डेट माना जा रहा है वह 10 जून से लेके आप पर 25 जून तक कर दो यह 15 डेज का इंडिवल होता है जहां पर आपके सारी सीविटी पीजी का एक्जाम जो है कंड़क्ट करा दिया जाएगा तो एक बार इस पूरे प्रोसेस को हम लोगे तर दोवारा देख लेते हैं कि कौन कौन सा एक्जाम होगा और यह देख लेते कि टाइम पिरिएट कब होता है तो इस हिसाप से अभी भी अगर आपने प्रिप्रेशन स्टार्ट नहीं किया है क्योंकि बहुत स आपका अप्लिकेशन फॉर्म का जो डेट हो जाएगा यह हो जाएगा मान के चलिए 10th of March से लेके 30th April इसके बीच में आपका पूरा अप्लिकेशन फॉर्म हो जाएगा इसी के बीच में आपको जो है एक्स्टेंशन भी मिल जाएगा फिर आजाता है फॉर्म एडिटिंग फिफ में से 10th में ते कब और वहीं अगर हम लोग एक्जाम की बात करते हैं तो आपका 10th June से लेकर आपका 25th June यह आपका जो एक सेडूल होने वाला है तो इस हिसाब से आप यह मान के चलिए कि अगर आप October अभी चल रहा है और जून में आपका एक्जाम होता है तो आपके अभी आपके पास around seven month है अठ्य से एक्जाम को preparation करनेगा तो जितने भी ऐसे candidate है जिन्हों ने आप लोगों ने अभी तक अपना preparation स्टार्ट नहीं किया है तो यह high time है आपको अपना preparation स्टार्ट करनेगा और जो important चीज़ आपको देखना है तो सबसे पहले preparation स्टार्ट करने स पहले last year के papers 22,23,24 के papers इंको solve करना बहुत जरूरी हो जाता है अगर आपके पास किसी भी सब्जेक्ट के अगर आपको पास पेपर साइए तो आपको 844-887-8849 पे call या message कर सकते हैं इसके अलाबहा बहुत सारे subject के लिए जो है question brand, case, online classes, complete study material यह सारी चीज़ें प्रवाइड क जा रही है, so अगर आप new है इस चानल पर तो whatever चानल को subscribe कर लें, notification वेल विदावाल है, so तो इतने भी important updates होते हैं, उस थारा आपको नीतर आएगा, और exam strategy की तरह पी पूसिस होती है, right form preparation to the admission to the top universities, हर एक step पे आपका help किया जाएगा, हर एक step पे आपको guide किया जाएगा, so that आ आप अपने preparation का नुसार, आप अपने preparation की enhance करें और top universities में admission लिजिए, so video पसंद आए तो please video को भी like कर दो, so thank you and we wish you all the very best.